Hello dear students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ का मैथ्स का मॉडल पेपर सेट डी। ठीक है, इससे पहले भी हमने तीन सेट आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर दिया है, तो आज के वीडियो में हम ये लास्ट हम सेट देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट सेक्शन देखते हैं। आपके पास ए और बी की वैल्यू गिवन है, ए और बी फाइंड करना है। ठीक है, ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, तो इसमें क्या करना है, सिंपली आपको मल्टीप्लाई करना है फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम के साथ, देन प्लस यूज़ करना है, फिर इसके बाद सेकंड कॉलम के साथ करेंगे। ठीक है, then as usual same second row का भी फर्स्ट और सेकंड कॉलम के साथ करके प्लस कर देना है। जो आंसर आएगा वो आपके पास करेक्ट उसका आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट, अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपको मिलेगा, find the value of tan square x. ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए है, तो देख लीजिए आप, मैं आपको हिंदी में भी समझा दे रहा हूँ। जैसे इसकी वैल्यू आपको मतलब मान निकालना है tan square x d x. सबसे पहले आप इसको फॉर्मूला में कन्वर्ट कर दीजिए, because tan square x equal to sec square x minus one. So इसका माइनस ब्रैकेट ओपन करना है आपको, sec square x d x हो जाएगा और वन डी एक्स। तो सेक स्क्वायर एक्स ये इसका इंटीग्रेशन टेन एक्स होता है और डी एक्स का एक्स होता है, तो ये आंसर आ जाएगा आपके पास। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, नेक्स्ट है find the order and degree of the differential equation. Dear students, हम आपको बताते हैं कि आप मॉडल पेपर ज़रूर लगा लीजिए, जिससे कि आपको क्वेश्चंस का पैटर्न पता चल जाएगा, और साथ ही आप 2019 से लेकर 2019 से लेकर 22 तक के आपको क्वेश्चन पेपर भी लगाने हैं। मैं जो मेनली है आपको 2019 और 20 के जो क्वेश्चन पेपर है वहाँ से रिपीट हो गए क्वेश्चंस, तो आप उसे अच्छे से लगाइएगा, क्योंकि 21 22 के आपका 30% जो सिलेबस है वो कट था, तो इसमें काफ़ी सारे चैप्टर नहीं थे, है ना। चलिए नेक्स्ट, अब आगे के क्वेश्चंस देख लीजिए आप। फिर ये वन मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। कल मैं आपको लाइव क्लासेस में आपके एग्ज़ाम के आ, कुछ दिन पहले मैं आपका डाउट भी क्लियर कर दूंगा, और इसके बाद मैं आपको बता भी दूंगा आपको कैसे आपको मैथ के पेपर में सॉल्व करना है। ठीक है, मेन आपकी जो प्लानिंग होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए जिससे कि आपका एक अच्छा मार्क्स आ सके। तो देखिए फोर नंबर में क्वेश्चन है, prove that the vectors two i minus three j cap plus four k cap and minus four i plus six j minus eight k cap are collinear, right. तो इसकी वैल्यू क्या करनी है आपको फाइंड करनी है। ए और बी की वैल्यू गिवन है आपके पास, ठीक है, तो बी की वैल्यू जो आपके पास गिवन है उसे आप क्या करेंगे, टू, यहाँ से आप टू कॉमन करेंगे, ठीक है, तो क्या मिलेगा आपको टू i three j plus four k. ये एग्जैक्ट ए की वैल्यू है तो यहाँ पास ए लिखेंगे। तो अगर जो सेकेंड आपके पास पॉइंट है वो सेकेंड मतलब एक प्रकार से जो सेकेंड पॉइंट होगा यानी बी ना, फर्स्ट वाले पॉइंट का टू टाइम्स होगा, है ना, तो वो क्या होगा, वो कॉलिनियर होगा। नेक्स्ट सेक्शन बी के क्वेश्चंस में देखिए, प्रूव करना है आपको tan inverse root x one by two cos inverse x one minus x upon one plus x. तो सबसे पहले आप इसको क्या करेंगे, लेट करेंगे कि tan inverse root x equal theta होता है, तो इसको इधर ट्रांसपोज करेंगे तो root x equal theta tan theta आएगा। अब दोनों साइड का क्या करना है, स्क्वायर, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड का स्क्वायर करना है, तो x equal tan square theta आएगा, राइट। अब राइट हैंड साइड आपके पास क्या है, देखिए one by two cos inverse one minus x one plus x, तो इस एक्स की वैल्यू आपको क्या करना है, टेन स्क्वायर थीटा यूज़ करना है। अब यहाँ से फॉर्मूला होता है cos two theta equal one minus tan square theta upon one plus tan square theta, तो आपने फॉर्मूले में कन्वर्ट कर दिया। इसके बाद क्या मिला, cos inverse cos two theta, okay. तो अब यहाँ से इसकी वैल्यू मिल गई आपको टू थीटा, टू से टू कैंसिल हो गया, वो क्या बचा आपके पास थीटा, थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पास टेन इनवर्स रूट एक्स, ठीक है। क्या मिलेगा, क्योंकि आपके पास यहाँ पास देख लीजिए एक्स की वैल्यू, ठीक है, आप फाइंड करनी है, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू, थीटा की value tan inverse root x मिल जाएगा, ओके। ये आपके पास left hand side proved, okay, यही आपको प्रूव करना था। देख लीजिए क्वेश्चन में यही था, tan inverse root x, right hand side लेकर सॉल्व करना, लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए, आपको find the value, value find करनी है, तो आप इसे कंप्लीट करेंगे। जो भी आपको क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, वो वीडियो, उस क्वेश्चंस के वीडियो हम अलग से बना देंगे आप लोगों के लिए। या फिर अगर चैप्टर से रिलेटेड किसी चैप्टर में अगर आपको डाउट है तो आप उसे भी हमसे कंसल्ट कर सकते हैं, तो वो उसे भी आपको बता दिया जाएगा। नेक्स्ट है find the value of one minus cos x upon one plus cos x d x. तो इसका फॉर्मूला पहले पुट करना है, इसके बाद इसको सॉल्व करना है आपको, ठीक है। तो चलिए आगे के क्वेश्चंस देख लीजिए। ये आपके दो नंबर वाले क्वेश्चंस हैं जिसे आपको सॉल्व करने होते हैं। नेक्स्ट, अब इसके बाद नेक्स्ट आपको क्वेश्चंस मिलेगा, देखिए इलेवन नंबर का questions, find the distance from the point two minus one three to the plane R dot three i cap plus two j cap minus six k cap plus fifteen equal to zero. Okay, इसे कंप्लीट करना है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे यहाँ पर, if A and B are independent events with P A equal to zero point two, P B equal to zero point five, then find the value of P A union B.
ओके, नेक्स्ट आप सेक्शन सी मिलेगा आपको, ये आपका रिलेशन एंड फंक्शन, फंक्शंस का question. Prove that the function f such that r tends to r given by f x equal to two x is one one and onto. Okay, आपको ये प्रूव करना है। ठीक है, तो ये सिंपली आपको ये क्वेश्चंस बनाने हैं, यहाँ से देख लीजिए, ये एफ इज़ वन वन और फिर next f is onto. Simply क्या करना है, F one F x one equal F x two करना है, फिर इसकी वैल्यू पुट कर देना है आपको, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, x one equal to x two आएगा। ओके, तो F x one equal F x two such that x one equal to x two for all x one x two belongs to R, R is a real number, so f is one one. Next one f is onto. Okay, so f x equal y करना है, तो एफ एक्स की value two x, two x equal y, so x equal y by two is belongs to R. ठीक है, तो ये आपका ये भी कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का और में मिलेगा, तो ये आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा कि इस ये जो क्वेश्चन है फोर मार्क्स में है और ये और में आएगा क्वेश्चंस, तो दो में से कोई एक तो बन ही जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। देखिए इसको प्रूफ नहीं करना, सॉल्व करना है, यानी एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है आपको। ठीक है, फॉर्मूले के थ्रू एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे तो आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आ रहा है, माइनस वन और वन बाई सिक्स आएगा। इसी में और का भी क्वेश्चन है, उसे देख लीजिएगा। तो इन सारे के सारे क्वेश्चंस को आपको अच्छे से ट्राई करने हैं, प्रैक्टिस करना है और एनी हाउ आपको नाइन्टी प्लस मार्क्स लाने हैं। ठीक है, अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेते हैं, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली इतना आ ही जाएगा, क्योंकि देखिए पैटर्न सेम होते हैं, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं होगा। हर एक चैप्टर के क्वेश्चंस को अगर आप अच्छे से लगा लें तो डेफिनेटली आपके नाइन्टी प्लस मार्क्स आ सकते हैं। ये आपके टोटल फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन है। फोर और सिक्स मार्क्स वाले जो क्वेश्चंस हैं उसे आप सबसे पहले बनाइए एग्ज़ाम हॉल में, यानी एग्ज़ाम में, जिससे कि कम समय में आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कंप्लीट हो सके। नेक्स्ट अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, find the value of sine x upon one plus cos x the whole square. इसका आपको पीडीएफ भी आपको Telligram Channel पर मिल जाएगा, ठीक है, इससे पहले के भी जो पीडीएफ है वो हमने टेलीग्राम पर अपडेट कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इससे पहले के तीनों सेट जो आप लोगों के लिए वीडियो अपडेट किया गया उसका लिंक दे दिया जाएगा, तो आप वहाँ से आप सारे वीडियो के लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आपका जो सेक्शन डी है वो सिक्स मार्क्स का होगा। यहाँ से क्वेश्चंस छः क्वेश्चन जो कि थर्टी सिक्स मार्क्स के होंगे। देखिए फर्स्ट में क्या दिया है, respect given matrix is a value A three five one minus one in the in the form of sum of symmetric and skew symmetric. Okay, तो इसे आपको ये फॉर्मूला है इसका तो यूज़ करना है इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से आप ये फॉर्मूला याद रखेंगे तो बन जाएगा, क्योंकि इजी है क्वेश्चंस, बस आपको फॉर्मूले याद रखने हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब, find the value of k so that the function defined by f x equal k x plus one और cos x if x is greater than pi. Okay, तो इसको सॉल्व करना है। ये देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन है, तो आप इसे अच्छे से कंप्लीट करिएगा। ठीक है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। तो ये नेक्स्ट आगे का देख लीजिएगा, यहाँ पास के की value minus two by pi आएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, इसे आप अच्छे से कंप्लीट करना है आपको। ठीक है, क्या प्रूव करना है, minus pi by two log two. Properties use करना है यहाँ पर, ये प्रॉपर्टीज़ यूज़ हो रहा है, यानी प्रगुण यूज़ करके ही आपको बनाने हैं। ठीक है, ये सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन है, सिंगल क्वेश्चन आते हैं, इसमें और नहीं मिलेगा आपको, तो इसके इसको बहुत अच्छे से आपको कंप्लीट करने हैं। इसके बाद यहाँ से आगे का देख लीजिएगा आप, ये देखिए यहाँ से फिर इसके आगे का है, देखिए यहाँ पर फिर से प्रगुण यूज़ किया गया है, f x g lower limit zero to upper limit O to a, so उसको जब चेंज करके अप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, f to a minus x equal f x हो जाएगा इसकी वैल्यू। फॉर्म में याद रहेंगे तो ईजिली बना सकते हैं आप। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, ये आपका एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल है। Integration find the area enclosed between the curve y square equal four x और x square equal to four y by using the integration method. इसको बहुत अच्छे से करना है आपको, इंटीग्रेशन मेथड यूज़ करके आपको इसको सॉल्व करना है, ग्राफ ड्रॉ कर देना है।
ओके, फिर इसके बाद इसको ये फॉर्मूला याद रखेंगे आप, सॉल्व करेंगे। फिर इसी के और में दिया है, देखिए एलिप्स का क्वेश्चन है, find the area of bounded by the ellipse x square upon a square plus y square upon b square equal to one. ये 2012 में आया भी था तीनों सेट में। इसे आप यहाँ से कंप्लीट करेंगे। पहले देख लीजिए ऐसे डायग्राम बनाना है आपको, ठीक है। पहले इक्वेशन लिखने के बाद फिर y की वैल्यू फाइंड करनी है आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल y की वैल्यू फाइंड हो जाएगी आपके पास, यहाँ पास y equal to b by a, a square minus x square, जो कि काफ़ी ईजी तरीके से आपको अलजेब्रिक मेथड से आपको फाइंड कर लेना है। फिर इसके बाद ये आप जो देख रहे हैं ये एलिप्स का डायग्राम बनाएंगे आप। फिर इसका रिक्वायर्ड एरिया आपको फाइंड करना है, four into area of O A B, तो वाई डी एक्स हो जाएगा यहाँ पास, जिसकी वैल्यू क्या होती है a square minus x square, ठीक है। बी को आप बाहर निकालेंगे तो फोर बी अपॉन ए आएगा। A square minus x square की वैल्यू पुट कर सकते हैं आप यहाँ पास फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। ओके, तो लास्ट आंसर आपको क्या मिलेगा, pi a b square unit. Next twenty eight number का क्वेश्चन देखिए, फाइंड द एस डी यानी shortest distance between the following lines. जो equation line of equations given है आपके पास, यहाँ से आपको क्या करना है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है। ओके, तो इसे काफ़ी इजी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ देख लीजिए। फिर इसके बाद ये, ये फॉर्मूला है आपके पास, यहाँ पास उसको अप्लाई करना है। फिर इसके बाद इसको अप्लाई करने के बाद फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे यहाँ पास एस डी इक्वल टू ये फॉर्मूला आपके पास, जितनी वैल्यू मिलेगी आपको उसको लिखना है, ठीक है। मॉड के अंदर ये जो नेगेटिव वैल्यू है ये पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी, तो ये 116 यूनिट आ रहा है, इसका आंसर आ रहा है। नेक्स्ट है find the shortest distance between, ये भी एक इक्वेशन ऐसा भी देगा तो वहाँ से आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है, तो इसलिए आपको ये लिख लेना है। इसको क्या करना है आपको ए वन सपोज करना है, बी वन और ये ए टू और ये बी टू, ठीक है। A two minus A one कर लेना है आपको और B one cross B two, B one cross product आपको फाइंड करना है यहाँ पास। ये देखिए ये आपका क्रॉस प्रोडक्ट है, ये A two minus A one rule के अकॉर्डिंग इसमें माइनस कर दिए। फिर इसका मॉडुलस फाइंड करेंगे तो कितना आएगा एटीन, एटीन को बाहर निकालेंगे तो फिर कितना मिलेगा three root two square of the root. Okay, तो ये आपके पास है, हेंस रिक्वायर्ड डिस्टेंस फार्मूला है, फॉर्मूले में पुट करना है आपको, उसके बाद जो आएगा वो आंसर आएगा इसका three root two upon two. Next last question है आपका एल पी पी का, लीनियर प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेगा।
तो देखिए आपके पास इक्वेशंस क्या दिया हुआ है वो आपको लिखना है, z equal three x plus nine y, है ना। फिर इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, ये एक टेबल बन जाएगा। फिर देन अगेन सेकेंड कंडीशन से आपको इक्वेशन सॉल्व करना है, ठीक है। फिर से एक आपको आपके पास वैसे ही वैल्यू मिल जाएगी, ये देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पास, ठीक है। दोनों में इक्वेशन चेंज है। देखिए यहाँ x plus y equal ten के लिए है, ये तो x plus three y equal to sixty के लिए है। ओके, अब नेक्स्ट, अब आगे देखेंगे हम यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट फिर इसके बाद इसमें ग्राफ प्लॉट करना है आपको, इसकी मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है। डियर स्टूडेंट्स, हम आपको बता दें कि आपको, आप अगर पीईटी का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए और आपको पीईटी के एग्ज़ाम के बारे में सारी चीज़ें बताया जाएगा और इसकी तैयारी भी कराई जाएगी। ओके, इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिससे कि आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प हो सके, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के हेल्प के लिए बनाई जा रही है। ओके, तो आज के वीडियो में इतनी ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको thank you and good luck.